अब हम बात करेंगे बेरा टेस्ट के बारे में। बेरा टेस्ट जिसका फुल फॉर्म होता है brain stem evoked response audiometry, BERA. याद रखिएगा, बेरा टेस्ट का दूसरा नाम बी ए ई आर करके भी होता है। B A E R, brain stem auditory evoked response, इस नाम से भी इसे हम जानते हैं। इसका बेरा टेस्ट का दूसरा नाम बी ए ई पी भी होता है, brain stem auditory evoke potential, P भी यहां पर हो सकता है। तो बेरा, B A E R, B A E P सारे नाम एक ही होते हैं। और ये टेस्ट रेट्रोकॉक्लियर लीजन यानी कॉक्लिया के बाद किसी लोकेशन पर, ऑडिटरी पाथवे की किसी लोकेशन पर अगर कोई लीजन है तो उसे हम इवेल्युएट कर सकते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं ना ऑडिटरी पाथवे के बारे में, ऑडिटरी पाथवे को हम जानते हैं एक खास कोड से हम रिकॉल कर सकते हैं, ई कोलाई एम ए। हमने इस कोड के बारे में पहले भी पढ़ रखा है। ई कोलाई एम ए में ई का मतलब होता है एट्थ नर्व, तो यहां पर ये हो गया एट्थ नर्व, ई का एट्थ, ई कोलाई जो कि पहला है, उसके बाद कॉक्लियर नर्व, तो कॉक्लियर सी जो है यहां पर आ गया कॉक्लियर, सॉरी कॉक्लियर न्यूक्लियाई, तो ये दूसरा हो गया पाथवे का दूसरा हिस्सा। इसके बाद तीसरा पार्ट होता है ओ, ओ का मतलब हो गया ओलिवरी न्यूक्लियस, तो यहां पर आप देखेंगे ओलिवरी न्यूक्लियस, तो ई को, इसके बाद आता है L, lateral lemniscus, L, E, E को लाई, यहां तक हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। तो इस पूरे कोड को अभी हम डिकोड कर सकते हैं। पाथवे स्टार्ट हुआ ऑडिटरी नर्व से, कॉक्लियर न्यूक्लियाई की ओर गया, कॉक्लियर न्यूक्लियाई से ये इसके कुछ फाइबर्स सेम साइड में और कुछ फाइबर्स यहां क्रॉस हुए सुपीरियर ओलिवरी न्यूक्लियस में। उसके बाद लेटरल लेमिनिस्कस को कोड भी आप देखते जाइए, एल तक हम पहुंच गए हैं। एल के बाद I, coli, L I, I, I means inferior colliculus, inferior colliculus के बाद यहां पर एम ए, एम ए का मतलब होता है यहां पर ए का मतलब सीधी सी बात है ऑडिटरी कॉर्टेक्स, एम यहां पर कोई मायने नहीं रखता है, तो हम पूरे तरीके से यहां पर देख सकते हैं। ई को सी ओ एल आई, तो यहाँ पर कॉलिकुलस दो हैं। आप देखिए यहाँ पर सुपीरियर कॉलिकुलस, इंफीरियर कॉलिकुलस होते हैं। तो इंफीरियर कॉलिकुलस का इंपॉर्टेंस हम हियरिंग में देखते हैं। तो इंफीरियर कॉलिकुलस फिर ऑडिटरी कॉर्टेक्स तक इसका पाथवे होता है। इसी पाथवे के बारे में जानने के लिए हम बेरा टेस्ट करते हैं। बेरा टेस्ट न्यूबॉर्न या इन्फेंट्स में सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस को पता करने का एक एडवांस्ड मेथड है, जो कि न्यूबॉर्न और इन्फेंट्स में सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस के बारे में पता कर सकता है। बेरा टेस्ट में आ, कई अलग अलग तरीके के वेव्स बनते हैं और इसके आधार पर हम वेव्स की लोकेशन की मदद से हम डिजनरेटिव जो कॉजेज हैं उसको समझ सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, उसी पाथवे की मदद से जो वेव्स बनते हैं उससे हम आइडिया लगा लेते हैं। जैसे वेव वन है, ये wave one distal part of eighth cranial nerve. इसके बाद वेव टू, ये proximal part of cranial nerve number eight near the brain stem. Wave three, ये कॉक्लियर न्यूक्लियस के पास यानी पॉन्स के पास ये जानकारी देता है। वेव फोर मिड ब्रेन में सुपीरियर ऑलिवरी कॉम्प्लेक्स के बारे में जानकारी देता है। तो इसमें कई अलग अलग तरीके के वेव्स बनते हैं और उसकी मदद से हम जानकारी इकट्ठी करते हैं। तो यहां पर वेव वन, थ्री एंड फाइव काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। फाइव, वेव फाइव लेटरल लेमिनिस्कस के बारे में जानकारी देता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट वेव माना जाता है। तो याद रखिएगा यहां पर टोटल सेवन वेव्स बनती हैं जिसमें वन, थ्री और फाइव काफी स्टेबल होती हैं और इन्हीं की मदद से हम कंक्लूजन बनाने का प्रयास करते हैं। तो ये टेस्ट स्क्रीनिंग प्रोसीजर है इन्फेंट्स में। इसकी मदद से हम इन्फेंट्स में थ्रेशोल्ड ऑफ हियरिंग का पता लगा सकते हैं। इसकी मदद से हम रेट्रोकॉक्लियर यानी कॉक्लिया के बाद किसी लोकेशन पर कोई पैथोलॉजी है तो उसका भी अंदाजा लगा सकते हैं, खासतौर पर एकॉस्टिक न्यूरोमा के पेशेंट्स में। इसमें हम ब्रेन स्टेम की पैथोलॉजी को डायग्नोज कर सकते हैं, जैसे पोंटाइन ट्यूमर हो गया, मल्टीपल स्क्लेरोसिस हो गया, उसके बारे में हम पता लगा सकते हैं। तो इसका काफी ब्रॉड लेवल पर एप्लीकेशन है और यह टेस्ट इन्फेंट्स और न्यूबॉर्न्स में काफी यूजफुल होता है। इसके बाद ओ ए ई, जिसका फुल फॉर्म होता है ओटो एकॉस्टिक एमिशन टेस्ट।
यह टेस्ट भी नियोनेट्स में किया जाता है और याद रखिएगा, यह कॉक्लियर और रेट्रोकॉक्लियर हियरिंग लॉस के बीच में डिस्टिंग्विश करने के लिए इस टेस्ट का भी इंपॉर्टेंस होता है। यह मेंटली चैलेंज्ड लोगों में हियरिंग किस हद तक है, किस लेवल तक है, उसको टेस्ट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें हम अनकोऑपरेटिव इंडिविजुअल्स को सेडेशन के बाद उसके हियरिंग लॉस को पता कर सकते हैं। एकॉस्टिक एमिशन की बात करें तो याद रखिएगा, हमारे कॉक्लिया में लो इंटेंसिटी के साउंड्स प्रोड्यूस्ड होते रहते हैं आउटर हेयर सेल्स के द्वारा, और इनको हम सेंसिटिव माइक्रोफोन की मदद से एक्सटर्नल ईयर कैनाल पर अगर सेंसिटिव माइक्रोफोन रख दिया जाए तो इस बात को हम देख सकते हैं। तो यहाँ पर सेंसिटिव माइक्रोफोन लगा करके ध्यान रखिएगा, इस दौरान काफी सेंसिटिव माइक्रोफोन होना चाहिए। और इस पूरे रिजल्ट को हम कंप्यूटर पर एनालाइज कर लेते हैं इसके रिजल्ट्स को। इस दौरान जो भी रिजल्ट्स हमें मिला वो क्यों मिला? क्योंकि नॉर्मल कॉक्लिया के आउटर हेयर सेल से लो इंटेंसिटी के साउंड्स प्रोड्यूस्ड होते हैं, जिनको हमने माइक्रोफोन की मदद से कैच किया और उसको एनालाइज किया कंप्यूटर के द्वारा। इस दौरान जो आउटर हेयर सेल्स के द्वारा साउंड प्रोड्यूस्ड हुई थी वो रिवर्स डायरेक्शन में ट्रेवल करती हैं। और यहाँ हम देख सकते हैं एबीआर टेस्ट या BERA test. ABR means auditory brain stem response test, जिसके बारे में हमने पढ़ा था रेट्रोकॉक्लियर पाथवे में होने वाले चेंजेस के डायग्नोसिस के लिए एबीआर या बेरा टेस्ट किया गया था रेट्रोकॉक्लियर चेंजेस को पता करने के लिए। वहीं कॉक्लिया के आउटर हेयर सेल से प्रोड्यूस होने वाली लो इंटेंसिटी के साउंड को हम एक्सटर्नल ईयर पर माइक्रोफोन की मदद से डिटेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे रिवर्स पाथवे होगा आउटर हेयर सेल से बेसिलर मेम्ब्रेन, और इस पूरे पाथवे को आप जानते होंगे, यहाँ से पेरीलिम्फ, फिर उल्टा ओवल विंडो, फिर ऑसिकल्स, ऑसिकल्स से होते हुए ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से होते हुए ईयर कैनाल की ओर पहुंचेगा। और यहाँ पर आप इसका कंप्यूटर से एनालिसिस कर सकते हैं। O A E oto acoustic emission, ये आउटर हेयर सेल्स के हेल्दी होने पर प्रेजेंट होता है और अगर आउटर हेयर सेल्स डैमेज हो गई हैं तो उस कंडीशन में O A E oto acoustic emission के रिस्पॉन्स नहीं मिलते हैं। तो सीधी सी बात यह है कि ये ओ ए ई टेस्ट कॉक्लिया के फंक्शन के बारे में बता सकता है और इस तरीके के sounds eighth nerve pathology, eighth nerve यानी रेट्रोकॉक्लियर पैथोलॉजी होने पर ये डिसअपियर नहीं होंगे, क्योंकि कॉक्लियर सेल अगर नॉर्मल हैं, आउटर हेयर सेल्स नॉर्मल हैं, तो ओ ए ई का रिस्पॉन्स मिलेगा। इसलिए ये ओ ए ई टेस्ट कॉक्लिया के हेल्दी होने के बारे में, आउटर हेयर सेल्स के हेल्दी होने के बारे में जानकारी देता है। ऑडिटरी नर्व डैमेज हो, वहां पर इसके पाथवे में कोई, अ, दिक्कत हो तो उसको पता करने के लिए बेरा टेस्ट किया जाता है। आप ढींगरा की बुक में देखेंगे बेरा टेस्ट का जो नाम auditory brain stem response test है उसको भी याद रखिएगा, ए बी आर टेस्ट। तो ओ ए ई टेस्ट जिसका फुल फॉर्म आपको याद रखना ही होगा, ये टेस्ट है ऑटो एकॉस्टिक एमिशन टेस्ट। ये प्रीडोमिनेंटली आउटर हेयर सेल्स से प्रोड्यूस होने वाले साउंड्स को चेक करता है। तो ये दोनों ही इन्वेस्टिगेशन कंफर्म करते हैं हियरिंग लॉस इन न्यूबॉर्न या फिर इन्फेंट्स। तो याद रखिएगा, ये कंफर्म करने के अलावा स्क्रीनिंग के लिए भी ये दोनों ही टेस्ट किए जा सकते हैं, इन्फेंट्स में या न्यूबॉर्न में या अनकोऑपरेटिव पेशेंट्स में। अब आपको मैंने अंतर भी बताया दोनों के बीच में अंतर क्या होता है। याद रहे, नॉर्दर्न यूरोप में ये टेस्ट मैंडेटरी स्क्रीनिंग टेस्ट के रूप में कराए जाते हैं, वहां पर बेरा और ओ ए ई टेस्ट मैंडेटरी होता है। इंडिया में हम जब सस्पेक्ट करते हैं उन्हीं केसेस में ये टेस्ट कराते हैं। और याद रहे, ये टेस्ट अलग-अलग लेवल पर अपना इंपॉर्टेंस दिखाते हैं। अगर कॉक्लियर डैमेज है तो उसके लिए ओ ए ई टेस्ट, और अगर रेट्रोकॉक्लियर डैमेज है तो उसको पता करने के लिए बेरा टेस्ट इंपॉर्टेंट होता है। तो याद रखिएगा, यहां पर, अ, ओ ए ई टेस्ट इन दोनों में बेस्ट मानी जाती है, काफी आसान होती है, माइक्रोफोन की मदद से कर सकते हैं। तो वैसे तो दोनों ही टेस्ट का अपना अपना इंपॉर्टेंस होता है। ये दोनों ही टेस्ट कॉक्लियर और रेट्रोकॉक्लियर जो, अ, चेंजेस हैं उसके बीच में अंतर कर सकते हैं, इसलिए इनका अपना इंपॉर्टेंस होता है। और इन सारी चीज़ों को हमें याद रखना है कि ये न्यू बॉर्न में, इन्फेंट्स में टेस्ट किए जाते हैं और ये सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस के बारे में पता करने में मदद करते हैं।